हेलो दोस्तों, नमस्कार, गुड मॉर्निंग, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने एजुकेशनल चैनल में जिसका नाम है न्यू स्टडी प्लानेट। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप और आपका परिवार स्वस्थ होगा और सुरक्षित होगा, साथ ही साथ आपकी तैयारियां भी अच्छे से चल रही होंगी। दोस्तों, आज के वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक जीन पियाजे के मानसिक विकास सिद्धांत के बारे में। ये बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, लगभग हर परीक्षा में, चाहे ctet की परीक्षा हो या uptet की परीक्षा हो या फिर super tet की परीक्षा हो, लगभग दो क्वेश्चन, लगभग दो क्वेश्चन इसमें फिक्स रहते हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो बिना वक्त गंवाए हुए। दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं जीन पियाजे के बारे में। जीन पियाजे स्विट्जरलैंड के एक प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक थे। इन्होंने खुद अपने बच्चों को खोज का विषय बनाया। उन्होंने बताया कि बच्चों में बुद्धि का विकास उनके जन्म के साथ जुड़ा हुआ है। हर बालक कुछ जन्मजात प्रवृत्तियों एवं सहज क्रियाओं को करने की योग्यता के साथ ही पैदा होता है। जैसे जैसे बालक बड़ा होता है, उसकी समझ और बौद्धिक क्रियाओं का दायरा बढ़ता जाता है और वह बुद्धिमान होता चला जाता है। जीन पियाजे के मानसिक या संज्ञानात्मक विकास की जो अवस्थाएं हैं उनके बारे में आइए जानते हैं। जीन पियाजे ने मानसिक या संज्ञानात्मक विकास को चार प्रमुख अवस्थाओं में बांटा है, जो कि निम्नलिखित हैं। आइए देखते हैं वो अवस्थाएं कौन-कौन सी हैं। पहली अवस्था है इंद्रियजन्य गामक अवस्था, सेंसरी मोटर स्टेज। यह अवस्था बच्चे के जन्म से दो वर्ष तक मानी जाती है। इसमें मानसिक क्रियाएं इंद्रियजन्य गामक क्रियाओं के रूप में ही होती हैं, जैसे भूख लगने पर बच्चों का रो रो कर उसे व्यक्त करना। इसमें बच्चे उसी वस्तु के अस्तित्व को मानते हैं जिन्हें वे प्रत्यक्ष रूप से अपनी आंखों से देखते हैं। अगली जो अवस्था है वो है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था यानी प्री ऑपरेशनल स्टेज। यह अवस्था दो से सात वर्ष तक मानी जाती है। इसमें बालक अपने आसपास के वातावरण में उपस्थित वस्तुओं को जानने लगता है और उसमें भेद करना सीखने लगता है और भाषा का विकास भी शुरू हो जाता है। कभी-कभी ये पूछा जाता है कि किस अवस्था में भाषा का विकास शुरू होता है, तो आप याद रखिएगा ये दूसरी अवस्था है, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था यानी प्री ऑपरेशनल स्टेज। ये भी पूछा जाता है कि दूसरी अवस्था का जो समय है वो कितने वर्ष से कितने वर्ष तक होता है, तो याद रखिए दो वर्ष से सात वर्ष तक।
अगली जो अवस्था है वो है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। ठीक है, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज। यह अवस्था सात वर्ष से ग्यारह वर्ष तक मानी जाती है। इसमें बालक में वस्तुओं में विभेद करना, पहचानना और उनका वर्गीकरण करने की क्षमता पूरी तरह से विकसित हो जाती है। उनका चिंतन अब और भी तर्कसंगत और क्रमबद्ध हो चुका होता है। अगली और चौथी तथा आखिरी अवस्था है अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था यानी फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज। ग्यारह वर्ष के आगे की अवस्था को अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था कहते हैं। इसमें भाषा संबंधी योग्यता तथा संप्रेषणशीलता का विकास अपने चरम पर होता है। बालक अच्छी तरह सोचने, समझने तथा किसी भी समस्या का समाधान करने में सक्षम हो चुका होता है। दोस्तों, जीन के संज्ञानात्मक विकास की अवस्थाओं में आपको याद क्या-क्या रखना है आपको बता रहे हैं। आप चारों अवस्थाओं का नाम हिंदी और इंग्लिश में इंग्लिश में याद रखेंगे तो ज़्यादा कंफ्यूजन नहीं होगा। चारों अवस्थाओं का नाम याद रखिए, चारों अवस्थाओं का समय याद रखिए और चारों अवस्थाओं की विशेषताओं को आपको याद रखना है, क्योंकि इनमें से किसी भी किसी भी से संबंधित क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ठीक है, तो इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ आपसे मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार। और हाँ, अगर आप हमारे वीडियो पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।